Welcome to new lesson. इस लेसन में मैं आपसे बात करूंगा अबाउट टाइप्स ऑफ ईमेल्स। ठीक है जी, कितने टाइप की मेल्स होती हैं उसके बारे में हम बात करेंगे। देखो, मोटा मोटा आप टोटल तीन टाइप्स में ईमेल्स को बांट सकते हो, या आप कह सकते हो कि भैया जो ईमेल्स हैं वो तीन टाइप्स की होती है। पहला ट्रांजैक्शनल, ठीक है जी, ट्रांजैक्शनल ईमेल्स। दूसरी कौन सी होती हैं? दूसरी होती हैं रिलेशनल, ठीक है, दूसरी होती हैं relational, and the final one is promotional, right. तो ये मेजर तीन कैटेगरीज हैं जिनमें आप ईमेल्स को बांट सकते हो, transactional, relational and last one is promotional. तो अब ये ट्रांजैक्शनल ईमेल्स कौन सी होती हैं? तो देखो, जब भी आप कोई चीज खरीदते हो, है ना, तो उसका जो थैंक यू ईमेल आता है, राइट, या आपके पास कॉन्फर्मेशन का मेल आता है कि भैया आपका परचेज सक्सेसफुल हो गया, ये आपका ट्रांजैक्शनल ईमेल है, ठीक है। इसके अलावा आपके पास शिपिंग की इंफॉर्मेशन आती है, आपने कोई प्रोडक्ट खरीदा, उसकी शिपिंग की जानकारी आ रही है कि भैया प्रोडक्ट शिप हो चुका है, ये स्टेटस है, ये क्या है, अगेन शिपिंग आपका क्या है, ट्रांजैक्शनल। पासवर्ड चेंज करने की मेल आ रही है आपके पास, पासवर्ड रीसेट करने की मेल आ रही है, आपसे कॉन्फर्मेशन मांगा जा रहा है आपकी ईमेल आईडी का, राइट। तो ये सारी चीजें होती हैं transactional emails. Again transactional email जरूरी होती हैं, बट ये ऐसी ईमेल्स नहीं है जो आप डेली लिखते हो, है ना। ये सब चीजें ज्यादातर वो हैं जो सिस्टम डिफाइंड है या एक बार आपने डिफाइन कर दी और वो बैकएंड पे चलती रहती हैं। अगर किसी का पासवर्ड किसी ने फॉरगेट किया तो मेल अपने आप उसको चली जाएगी, आपको ज्यादा कुछ करने की जरूरत है नहीं, जहां तक बात है ट्रांजैक्शनल ईमेल्स, ठीक है। दूसरी चीज रिलेशनल ईमेल्स। अभी रिलेशनल ईमेल्स क्या होती हैं? देखो, आप ईमेल मार्केटिंग करते हो तो अल्टीमेट गोल क्या होता है आपका कि आप और ज्यादा अपनी प्रोडक्ट या अपनी सर्विसेज बेच सको, किसके थ्रू? अपनी ईमेल्स के थ्रू, है ना। जो आप ईमेल्स भेज रहे हो उसके थ्रू आप और अपनी सर्विसेज को, अपने प्रोडक्ट्स को बेच सको, यही गोल होता है आपके ईमेल मार्केटिंग का, राइट। अब इस पूरे गोल में एक चीज जरूरी है कि आप अपने यूजर को वैल्यू डिलीवर करो, राइट। अगर आप अपने यूजर को वैल्यू डिलीवर नहीं करोगे तो आपका प्रोडक्ट या आपकी सर्विस यूजर आगे खरीदे उसके चांसेस बहुत ही बहुत ही बहुत ही रिमोट है।
तो रिलेशनल ईमेल्स वो ईमेल्स होते हैं जो आप अपने सब्सक्राइबर्स को भेजते हो ताकि आपका बॉन्ड और स्ट्रांग हो, ताकि ट्रस्ट और बढ़िया बने, ट्रस्ट और मजबूत हो, एक और अच्छा बॉन्ड बने, इसलिए हम क्या भेजते हैं? रिलेशनल ईमेल्स। अभी रिलेशनल ईमेल्स में क्या क्या आता है? तो जैसे आपके पास वेलकम ईमेल आई, आपने कहीं साइन अप किया, आपके पास एक अच्छी सी वेलकम ईमेल आई कि भैया thank you so much for signing up and here are the next steps. ऐसी जो ईमेल्स होती हैं वेलकम ईमेल्स, उनको हम क्या क्या कहते हैं? रिलेशनल ईमेल्स में, राइट। इसके अलावा आप कंटेंट अगर भेजते हो, है ना, अपने सब्सक्राइबर्स को आप क्या भेज रहे हो? कंटेंट भेज रहे हो, उसको हम अगेन किस चीज में डालते हैं? रिलेशनल ईमेल्स। कंटेंट आप किस लिए भेज रहे हो? अगेन एक बॉन्ड स्ट्रॉन्ग करने के लिए। तो कंटेंट में आपका क्या आ गया? आपका आ गया ब्लॉग आ गया, आपने ब्लॉग बनाया और आपने उसकी मेल उनको भेजी। इसके अलावा आपने वीडियो भेजी, ये भी किस चीज में आता है? रिलेशनल में। इसके अलावा आप कोई वेबिनार कर रहे हो, आप वो भेज रहे हो, तो अगेन किस चीज में आ गया? रिलेशनल में। आपने अगर कोई अपनी पर्सनल स्टोरी, अपने लाइफ से रिलेटेड कोई पर्सनल स्टोरी या कोई ऐसी चीज आप अपने यूजर्स के साथ शेयर करना चाहते हो, अगेन वो किस चीज में आ गया? रिलेशनल। तो ये ईमेल्स क्या करते हैं? एक अच्छा बॉन्ड बनाने में आपकी हेल्प करती हैं। And the last one is promotional. जैसा आप नाम से समझ सकते हो, प्रमोशनल ईमेल्स कौन सी होती है? जहां पे आप कुछ सेल कर रहे हो लोगों को, right. So those are promotional email. तो से आप कोई नया प्रोडक्ट लॉन्च कर रहे हो, उस प्रोडक्ट की ईमेल आप भेज रहे हो, तो that's part of a promotional email. आप कोई डिस्काउंट ऑफर दे रहे हो, उसकी ईमेल भेज रहे हो, so that's part of a promotional email. आप कोई नया से आप वेबिनार कर रहे हो, तो अगेन उसकी मेल भेज रहे हो, तो that's part of a promotional email. आप कोई प्रोडक्ट का अफिलिएट कर रहे हो, उसकी लिंक भेज रहे हो लोगों को, so that's again promotional emails. तो ये मेजर तीन कैटेगरीज में आप अपने पूरे ईमेल मार्केटिंग को या जो भी आप ईमेल्स भेजोगे उनको डिवाइड कर सकते हो। ये एक आपको आइडिया होना बहुत जरूरी है कि भैया किस किस टाइप की आप ईमेल्स यूजर्स को भेज सकते हो। ठीक है जी, तो that's it from this lesson. कल के लेसन मिलेंगे नई चीज के साथ। Thank you so much.